एक बार जब Krishna Dwarka पर शासन कर रहे थे, भगवान ब्रह्मा उनसे मिलने आए और द्वारपाल ने तुरंत भगवान Krishna को ब्रह्मा को आने की सूचना दी। जब Krishna को ऐसा बताया गया तो उन्होंने तुरंत द्वारपाल से पूछा, कौन सा ब्रह्मा, उसका नाम क्या है? इसलिए द्वारपाल वापस लौटा और भगवान ब्रह्मा से प्रश्न किया। जब द्वारपाल ने पूछा, कौन सा ब्रह्मा? भगवान ब्रह्मा हैरान रह गए। उन्होंने द्वारपाल से कहा, कृपया भगवान Krishna को सूचित करे कि मैं चार सिर वाला ब्रह्मा हूँ, जो चार कुमारों का पिता है। तब द्वारपाल ने भगवान Krishna को भगवान ब्रह्मा के विवरण के बारे में बताया और भगवान Krishna ने उन्हें प्रवेश करने का अनुमति दिया। द्वारपाल ने भगवान ब्रह्मा को अंदर ले लिया और जैसे ही ब्रह्मा ने भगवान Krishna को देखा, उन्होंने उनके चरण कमलों को प्रणाम किया। भगवान ब्रह्मा द्वारा पूजे जाने के बाद भगवान Krishna ने उन्हें उपयुक्त शब्दों से सम्मानित किया। तब भगवान Krishna ने उनसे पूछा, तुम यहाँ क्यों आए हो? प्रश्न किए जाने पर भगवान ब्रह्मा ने तुरंत उत्तर दिया, मैं आपको बाद में बताऊंगा कि मैं यहाँ क्यों आया हूँ। सबसे पहले मेरे मन में एक शंका है, जिसे आप कृपया करके दूर करने की कामना करते हैं। आपने क्यों पूछा कि कौन सा ब्रह्मा आपको देखने आया है? ऐसी जांच का उद्देश्य क्या है? क्या इस ब्रह्मांड में मेरे अलावा कोई और ब्रह्मा है? यह सुनकर श्री Krishna मुस्कुराए और तुरंत ध्यान करने लगे। असीमित संख्या में ब्रह्मा तुरंत आ गए। इन ब्रह्माओं के सिर की संख्या भिन्न भिन्न थी। किसी की दस सिर थी, किसी की बीस, किसी की सौ, किसी की एक हजार, किसी की दस हजार, किसी की सौ हजार, किसी की दस लाख और किसी की सौ मिलियन। उनकी चेहरों की संख्या कोई नहीं गिन सकता। एक लाख दस लाख की संख्या में विभिन्न सिरों के साथ कहीं भगवान शिव भी पहुंचे।
कहीं इंद्र भी आए और उनके पूरे शरीर पर सैकड़ों हजारों आंखें थी। जब इस ब्रह्मांड के चार सिरों वाला ब्रह्मा ने Krishna के इन सभी ऐश्वर्यों को देखा तो वो बहुत हैरान रह गए और और कई हाथियों के बीच खुद को खरगोश मानने लगे। सभी ब्रह्मा जो Krishna को देखने आए थे, उन्होंने उनके चरण कमलों को प्रणाम किया। Krishna की अकल्पनीय शक्ति का अनुमान कोई नहीं लगा सकता। सभी ब्रह्मा जो वहां थे, Krishna की एक शरीर में विश्राम कर रहे थे। सभी ब्रह्मा और शिव हाथ जोड़कर भगवान Krishna से प्रार्थना करने लगे, हे भगवान, आपने मुझ पर बहुत कृपा की है, मैं आपकी चरण कमलों को देख पाया हूँ। तब उन सब ने कहा, ये मेरा बड़ा सौभाग्य है कि तूने मुझे अपना दास समझकर बुलाया है। अब मुझे बताए कि तेरा आदेश क्या है कि मैं उसे अपने सिर पर ले जाऊं। भगवान Krishna ने उत्तर दिया, क्योंकि मैं आप सभी को एक साथ देखना चाहता था, मैंने आप सभी को यहाँ बुलाया है। आप सभी को खुश रहना चाहिए। क्या राक्षसों से कोई डर है? उन्होंने उत्तर दिया, आपकी दया से हम हर जगह विजयी है। पृथ्वी पर जो कुछ बोझ था उस ग्रह पर उतरकर तूने ले लिया है। ये Dwarka के ऐश्वर्य का प्रमाण है। सभी ब्रह्माओं ने सोचा, Krishna अब मेरे अधिकार क्षेत्र में रह रहे हैं। इस प्रकार Dwarka की समृद्धि को उनमें से प्रत्येक ने माना। हालांकि वो सभी एक साथ इकट्ठे हुए थे, फिर भी कोई अपने अलावा किसी को नहीं देख सकता था। तब भगवान Krishna ने वहां सभी ब्रह्माओं को विदा किया और उन्हें प्रणाम करने के बाद वो सभी अपने अपने घरों को लौट गए। इन सभी ऐश्वर्यों को देखकर इस ब्रह्मांड के चार सिर वाला ब्रह्मा चकित रह गए। वो फिर से Krishna के चरण कमलों के सामने आए और उन्हें प्रणाम किया। तब ब्रह्मा ने कहा, मैंने पहले जो कुछ भी अपने ज्ञान के बारे में तय किया था, मैंने अभी व्यक्तिगत रूप से सत्यापित किया है। ऐसे लोग हैं जो कहते हैं मैं Krishna के बारे में सब कुछ जानता हूँ। उन्हें ऐसा सोचने दो। जहाँ तक सवाल है, मैं इस मामले में ज़्यादा कुछ नहीं बोलना चाहता। हे मेरे प्रभु, मुझे इतना ही कहने दो। जहाँ तक आपकी ऐश्वर्य का संबंध है, वो सभी मेरे मन, शरीर और वचन की पहुंच से बाहर है। Krishna ने कहा, आपका विशेष ब्रह्मांड चार अरब मील तक फैला हुआ है, इसलिए ये सभी ब्रह्मांडों में सबसे छोटा है। इसलिए आपके पास केवल चार सिर है। कुछ ब्रह्मांड एक अरब योजन, कुछ एक ट्रिलियन, कुछ दस ट्रिलियन और कुछ सौ ट्रिलियन योजन है। इस प्रकार वो क्षेत्रफल में लगभग असीमित है। ब्रह्मांडों के आकार अनुसार Brahma के शरीर पर इतने सिर है। इस प्रकार मैं असंख्य ब्रह्मांडों को बनाए रखता हूँ। मेरी शक्ति की एक चौथाई भाग की लंबाई चौड़ाई कोई नहीं माप सकता। आध्यात्मिक दुनिया में प्रकट होने वाली तीन चौथाई को कौन माप सकता है? व्रज नदी के पार एक आध्यात्मिक प्रकृति है जो अविनाशी, शाश्वत, अटूट और असीमित है। ये सर्वोच्च निवास है जिसमें भगवान की तीन चौथाई ऐश्वर्य शामिल है। इसे परव्योम आध्यात्मिक आकाश के रूप में जाना जाता है।